Hello everyone, first of all happy new year to all of you, happy Lohri, happy Makar Sankranti. आज का जो मेरा सेशन है वो स्पेशली 23 और 24 स्टूडेंट्स के लिए है। फिफ्थ जनवरी से जब मैंने 22 के लिए NIMCET 22 के लिए फास्टेक कोर्स और फास्टेक टेस्ट सीरीज स्टार्ट की थी, उसी के बाद से कई बच्चों के मैसेज थे कि सर आप लोग 23 के लिए बैच कब से स्टार्ट करेंगे, हमको ज्वाइन करना है। दिसंबर में हम इसलिए नहीं ज्वाइन कर पाए थे कि सेमेस्टर एग्जाम है। दिसंबर के समय भी जब मैंने बैच स्टार्ट किया था तो बच्चों का मैसेज था कि सर सेमेस्टर एग्जाम के बाद जनवरी में जब भी न्यू बैच स्टार्ट हो तो आप टाइमली इन्फॉर्म कर दीजिएगा। तो अभी हम लोग 23 के लिए और 24 वाले बच्चे भी 23 के लिए न्यू बैच जो है NIMCET का वो एटीन्थ ऑफ जनवरी से स्टार्ट कर रहे हैं। इस बैच के थ्रू ये बैच का कोड होगा जी, यानी already A B C D E और एफ इतने बैच स्टार्ट हो चुके हैं। अब ये जी बैच है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। और आप सभी बच्चे जो 23 या 24 के लिए preparation कर रहे हैं, मैं आप सबको एक बात बोलूंगा कि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सिलेक्ट होने के लिए आपके पास जितना ज्यादा टाइम आपके पास होगा उतने ही सक्सेस रेट बढ़ते हैं। और अभी अगर हम देखें तो आप बहुत ज्यादा टाइम भी नहीं है, पर अभी कम भी नहीं है। अभी इतना टाइम है क्योंकि इस बैच में हम लोग करीब थ्री टाइम सिलेबस को कवर करेंगे, तो अभी भी हमारे पास इतना टाइम है कि हम ना केवल सिलेबस अच्छे से कवर करें, उसमें अपनी परफॉर्मेंस, मिस्टेक्स और रैंक बूस्टिंग ये सब कर सकते हैं। तो आप अगर समय रहते हुए कोई चीज करते हैं तो उसके रिजल्ट अच्छे मिलते हैं। तो अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं और रेगुलर करने के बाद भी कमिटमेंट नहीं आ पा रहा है या वो कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, तो भी मैं कहूंगा बैच ज्वाइन करें। पर सेल्फ स्टडी से अगर स्ट्रॉन्ग कॉन्फिडेंस आ रहा है तो फिर आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें, क्योंकि impetus gurukul की टेस्ट सीरीज में न केवल टेस्ट पेपर मिलते हैं, टेस्ट पेपर, स्टडी मटेरियल के अलावा इन टेस्ट पेपर्स की लाइव एनालिसिस क्लासेस होती हैं। वीकली स्टडी शेड्यूल होता है जो आपको इस बात के लिए हेल्प करता है कि क्या पढ़ना है और कैसे बढ़ना है और कैसे आगे बढ़ना है। बट यदि आप ये जब फायदा होगा जब आप रोज कम से कम छह घंटे की सेल्फ स्टडी कर रहे हैं। अगर नहीं कर रहे हैं टाइम वेस्ट मत करिए। बहुत लोग ऐसे होते हैं, जैसे देखिए अभी जब 22 का मैंने फास्टेक बैच स्टार्ट किया, कई सारे बच्चों ने जिन्होंने ज्वाइन किया, उनमें कई बच्चे जब ज्वाइन करते हैं तो बच्चे फिर मुझे अपनी प्रॉब्लम्स भी बताते हैं, अपनी एक्सपीरियंस भी बताते हैं कि सर हम लोग कर रहे थे पर वो बात आ नहीं पा रही थी, अब ज्वाइन किया है, पर अब उनके ऊपर बहुत प्रेशर होता है। तो ऐसे में मैं बोलूंगा आपके पास कि अभी बिल्कुल टाइम है, आप अपने कॉलेज एग्जाम के साथ साथ यानी बीसीए या बीएससी के फाइनल ईयर के साथ साथ अपनी preparation कर सकते हैं। फोर टू सिक्स आवर आपको एमसीए के लिए देना होगा, बाकी टाइम अपने कॉलेज के लिए दीजिए। टाइम इतना है कि सिलेबस कंप्लीट करने के बाद आप रिवीजन भी कर पाएंगे और क्विक रिवीजन भी कर पाएंगे। तो मैं आप सभी को यह सलाह दूंगा कि जो 18 जनवरी का ये बैच है, या तो आप ऑनलाइन क्लासेस या ऑफलाइन क्लासेस दोनों ही ज्वाइन कर सकते हैं। पर समय को देखते हुए मैं बोलूंगा कि अभी आप चाहें तो ऑनलाइन करें, अगर ऑनलाइन क्लास में, केवल ऑनलाइन क्लास और ऑफलाइन क्लास में कोई डिफरेंस नहीं होता, बस ऑनलाइन क्लास के साथ कई बच्चे घर में डिसिप्लिन नहीं हो पाते या घर का माहौल ऐसा नहीं होता या छोटा घर होता, उस केस में अगर आप नहीं कर पा रहे हो घर पे पढ़ाई, then of online से ऑफलाइन में स्विच हो सकते हो। पर अभी आप चाहें तो ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों में से कोई भी एक फॉर्मेट को ज्वाइन कर सकते हैं। जितनी समय रहते हुए आप एक्शन लेंगे, जितना जल्दी ये डिसाइड करेंगे लाइफ में करना क्या है, उतने ही हाई सक्सेस रेट भी होते हैं। तो चलिए इसी शुभकामनाओं के साथ once again all the best and congratulation, thank you so much.